नमस्कार मित्रो स्वागत छे तमारू अमारी यूट्यूब चैनल लिविंग हेल्दी मा आजना वीडियो मा हुँ तमने बतावा जैरेयो छू बेसनना किटलाक होममेड फेसपेक विशे बेसनना होममेड फेसपेक विशे जणाविये ए पहला जो तमे अमारी यूट्यूब चैनल ने हजू सुधी सब्सक्राइब नथी करी तो प्लीज सब्सक्राइब करी दो अने बाजू मा आपेलू बेल नू सिंबॉल दबावी दो जेती अमारा आवाज नवा नवा वीडियो तमारा सुधी तरत पहुची शके बेसनना बिजापन केटलाक होममेड फेसपेक नो वीडियो में अगाव पन अपलोड करेलो छे जैननी लिंक नीचे डिस्क्रिप्चन मों आपेली छे ते पन तमे जोई शको छो औने तेनो उप्योक करी शको छो चालो हवे आपने जोई ये बेसनना होममेड फेसपेक सव प्रथम आपने जोईशू दही अने बेसननो फेसपेक तो यहमा सामगरीशू जोईशे बेचमची चणानो लोट एक थी बेचमची दै चणाना लोट मा दही ने बराबर मिक्स करी तेने स्मूध पेस्ट बनावी हवे आ मिस्रणने चहेरा तेमाज डोक उपर समान रिते लगावीलो तेने चहेरा पर 15 मिनिट सुधी राखो त्यार बाद नॉर्मल पाणी थी धोईलो आ फेस्प्यक नो उप्योग तमे अठवाडियामा बेवार करी शको छो स्कीन पर केविरी ते काम करे छे दही तेमा रहेला कुद्रती तेल तेमाज एंजाइमनी हाजरीना कारणे खुबज अध्भुत क्लिंजर अने स्कीन मोस्चुराइजिंग घून धरावे छे तेनो लेक्टिक एसीड पन त्वचाना मृत कोशोने दूर करवा तेमाज कॉंप्लेक्षन ने उजडू करवामा मदद करे छे तेमाज दहीमा रहेलू जिंक चहरापर ना डागने दूर करवामा पन मदद करे छे जिंक नो उप्योग हम्मेश आ खिलना एक गरगत्थू उप्चार तरीके वपराय छे ड्राइ स्कीन, नर्मल स्क्रीन, कॉंबिनेशन स्कीन तेमाज खिल वारी त्वचाव माटे नो आ उत्तम फेसपेक छे हवे आपणे जोईशू इंडानी सफेदी औने चणाना लोट नो फेसपेक तो सामगरी एक इंडानी सफेदी, बे चमची चणानो लोट, अड़ी चमची मद इंडानी सफेदीने तेमा ज्या सुधी बराबर फिन न वड़े त्या सुधी फेटता रहो हवे तेमा चणानो लोट अने मद व्यवस्तित रिते मिक्स करीलो आम इस्रणने चहरा तेमज डोक पर समान रिते लगावीलो तेने पंदर थी 20 मिनिट सुधी लगावेलू राखो त्यार बाद नव सेका पाणी वड़े धोईलो आ फेस्पेक नो उप्योग तमे दर 4-5 दिवसे करी शको छो स्कीन पर केवी रिते काम करे छे इंडानी सफेदीमा हाजर उत्प्रेरक द्रव्य छिद्रोंने खोले छे तेमज तेने टाइट करे छे आम थवाथी चहरानी करच लियो औने पातली रेखावो दूर थाय छे ते तमारीत वचाना कोशोना पुनह निर्मान माटे नी प्रक्रिया पन सुधारे छे तमारीत वचा स्निक्द औने कांतिवान बन्चे ते पन मात्र प्रथम प्रयोग माज आ फेस्प्यक नो शुष्कत्वचा सिवाईनी बधीजित्वचा माटे उत्तम छे अवे आपने जोईशू ग्रीन टी अने बेसन नो फेस्प्यक सामगरी बे चमची चणानो लोट एक ग्रीन टीनी बेग एक कब गरम पाणी गरम पाणी मा ग्रीन टीनी बेग थोडी मिनीट माटे पलाडी राखो हवे तेमा थी टी बेग हटावीलो अने ते मिस्रन ने ठंडू पडवादो हवे आ हरबल टीने चणाना लोट मा उमेरी तेनी पेस्ट बनावीलो आ पेस्ट ने चहरा तेमज डोक पर समान रिते लगावी दो तेने पंदर मिनीट सुधी रहवादो अने तेने पाणी वडे साप करी दो आ प्रयोग नो उपियोग तमे अठ्वडियामा बेवार करी शको छो सकीन पर केवी रिते काम करे छे ग्रेन टीमा समायला एंटी ओक्सिडन्स तेने मात्र पिवाथीज फाइदो नथी पहचाड़ता पन ते तमने बाहिय रिते पन मदद करी शके छे तमारी त्वचा पर सिधूज लगावा थी ते एंटी ओक्सिडन्स तमारी त्वचाने ओक्सिडेटीव श्ट्रेस द्वारा थैला नुकसानने पन दूर करेचे ते तमारी त्वचा परनी निस्तेजता दूर करेचे अने तमारी त्वचाना स्वास्थ्याने केटलाई घणू वधारी देचे गरेक प्रकारनी त्वचा माटे आ उत्तम फेसपेक छे हवे आपने जोईसु बेसन अने लिम्बूना रस नो फेस्पेक, सामगरी, ब्या चमची चणानो लोट, अड़धी चमची लिम्बूनो रस, एक चमची दही, एक चप्टी हड़ड़, उपर जणावेली बदीज सामगरी ने बराबर मिक्स करीलो, ध्यान राखो के कोई गठ न रही जाए, हवे आ मिश्रणने समान रिते तमारा चहरा तेमज डोक पर लगावी लो, आप हेस्पेक ने चहरा पर 20 मिनिट सुधी रहे वादू, त्यार बाद चहरा ने धोई, नेपकिन थी लुछी ने नही पन दबावी ने शुकवी दो, त्यार बाद तेना पर चुराइजर लगावी लो, आप हेस्पेक नो प्रयोक तमे अठवाडियामा बेवार करी शको छो, स्कीन पर केविरिते काम करे छे, लिम्बुनो रस त्वचानो रंग उजडो करवा माटे खुबज असर कारक छे, कारण के तेमा कुद्रती ब्लिचिंग होई छे, आ उपर तेमा समायलू विटामिन C, कोलेजन फोर्मेशन सुधारवा अने ओक्सीडेटिव सुधारवा मा मदद करे छे, आ फेस्पेक नो उप्योक त्वचाना कोंप्लेक्षन ने हडवो करवा करी शको छो, तेमाज त्वचा परना काला धब्बा अने पिग्मेंटेशन ने दूर परना करी शके जे, आने तेत वचाने स्निक्द बनावे छे, आ फेस्पेक तैलीत वचा कॉंबिनेशन सकीन औने नॉर्मल पेस्पेक सामगरी, बेचमची चनानो लोट, एक थी बेचमची नारंगी नो रस, चनानाना लोट मा नारंगी नो रस उमेरो, आने तेनी एक ס्मू त्यार बाद तेने नोर्मल पाणी वडे धोईलो, आप हे स्पेक नो प्रयोक तमे अठवाडियामा ब्याथी त्रण वखत पन करी छेको छो, स्कीन पर केविरीते काम करे छे, आप हे स्पेक थी तमारा चहरा पर गलो आवशे, ओरेंज जूसमा हडवो एसीड तमारी त्वच त्वचाना मृत कोशो दूर करशे, औने तमारी चामडीने एक नवोज रंगापशे, तेमा त्वचाना रोम छिद्रोने संकचवानू एक उद्रती तत्व समायलू होई छे, तेमा विटामिन C होई छे, जे लिम्बुना रस्नी जेम तेप पन तमारी त्वचाने दब्बा गटाडवामा तमारी मदद करे छे, आर इते तमे नवा नवा फेस्पेक नो उप्योग करीने तमारा चहराने रूपालो बनावी शको छो, आ फेस्पेक ना उप्योग मा खास महत्वनी वात ए छे के आ तमाम प्रकार ना फेस्पेक केमिकल रहीच छे, जो तमने अमारो आ वीडियो गमे होए तो वीडियो ने प्लीज लाइक कर जो, शेर कर जो अने अमारी चेनल ने सब्सक्राइब कर जो, तथा जो तमे फेस्पेक नो उप्योग करो अने तमने जो रिजल्ट मले तो आमने कोमेंट बक्स मा जरूर थी बताव जो, धन्यवाद